को प्रधानमंत्री किसान योजना की अगली किश्त जारी कर दी गई है और इस योजना के तहत 10 करोड़ से अधिक लाभार्थी किसान परिवारों को बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की राशि सीधे उनके अकाउंट में ट्रांसफर की गई है।
इस योजना से उत्तर प्रदेश के दो करोड़ तीस लाख से ज्यादा किसानों को सीधा फायदा मिलेगा और इस दौरान पीएम मोदी ने किसानों से संवाद भी किया है। उनके खातों में दो दो हजार रुपए की राशि जब ट्रांसफर हुई तो उस दौरान पीएम मोदी ने उन किसानों से संवाद भी किया है और आज 10 करोड़ किसानों को उनके खातों में बीस हजार करोड़ की राशि ट्रांसफर की गई।
मैं देश के करोड़ों किसानों को वैसे ही दो हजार रुपया वाली किस्त भेजने वाला हूं। मेरे परिवारजनों, पहले किसानों की सूद कोई नहीं लेता था।
तो किसान भाइयों, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सीधे लाइव आ चुके हैं और अब किसानों के खाते में एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं और आज एक बार फिर से किसानों के खाते में 16वीं किस्त के पैसे का पैसा जारी करने जा रहे हैं।
हमने pm kisan
आपको बता दें यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 16वीं और 17वीं किस्त का पैसा एक साथ जारी करेंगे। चार चार हजार रुपए सभी किसानों के खाते में आज ट्रांसफर होना शुरू हो रहा है और आप लोग देख रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कुछ कह रहे हैं, सुनिए आप लोग।
Samman Nidhi इन मेरे शेतकरी भाई बहनों के लिए शुरू की। इसकी मदद से देश भर के करोड़ों छोटे किसानों को दो लाख साठ हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं।
तो जी हाँ किसान भाइयों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा दो लाख साठ हजार करोड़ रुपए किसानों के खाते में दिए गए हैं। तो जी हाँ किसान भाइयों, 15वीं किस्त के तहत अब तक किसानों को 15वीं किस्त का पैसा दिया जा चुका है और 15वीं किस्त के तहत प्रत्येक किसान को आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर तीस तीस हजार रुपए दिए गए हैं। लेकिन इसमें से बहुत सारे किसान हैं जिनको एक या दो किस्तें आने के बाद उनका पैसा आना रुक गया है। तो किसान भाइयों को बता दें, देखिए अगर आपका ई के वाई सी जो है, अगर आपका ई के वाई सी का वेरिफिकेशन अपडेट है, साथ ही आपका जो भूलेख सत्यापन जो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है ये कंप्लीट है और आपका जो आधार कार्ड है आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, तो ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपके खाते में निश्चित तौर पर pm kisan samman nidhi yojana का पैसा दिया जाएगा और जिन किसान भाइयों को बकाया पैसा उनको भी पैसा दिया जाने वाला है। तो आप लोग सुन रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी जी कह रहे हैं, सुनिए आप लोग।
यहाँ महाराष्ट्र के छोटे किसानों के बैंक खातों में भी सीधे छब्बीस हजार करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए हैं।
मुझे इस बात की खुशी है
तो मोदी जी ने कहा कि छब्बीस हजार करोड़ रुपए यहाँ पर ट्रांसफर किए गए हैं। तो छब्बीस हजार करोड़ ट्रांसफर किया गया तो मतलब बहुत सारे किसान इस बार ऐसे भी हैं जिनको चार चार हजार रुपए की सोलहवीं और सत्रहवीं किस्त के पैसे का मिलने का मैसेज भी आने लगा होगा। लेकिन अगर ये मैसेज अभी तक भी आपके खाते में नहीं आया है तो आपको घबराना नहीं है। तो आपको बता दें मैसेज आपके खाते में 25 दिन के अंदर आएगा, क्योंकि इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कहना है कि pm kisan yojana में बदलाव किया जा रहा है, यानी कि जिन किसान भाइयों को पैसा नहीं मिल रहा था उनको भी पैसा इस बार दिया दिलाया जाएगा, यही चीज कह रहे हैं।
कि महाराष्ट्र सरकार ने नमो शेतकरी महासम्मान निधि योजना शुरू की है। इसके तहत महाराष्ट्र के शेतकरी परिवारों को 6000 रुपये और अतिरिक्त दिए जाएंगे। यानी अब यहाँ के छोटे किसानों को samman nidhi के 12,000 रुपया मिलेंगे।
तो जी हाँ किसान भाइयों, आप लोगों ने सुना, मोदी जी ने कहा कि अब यहाँ के किसानों को सालाना बारह हजार रुपए दिए जाएंगे। तो आपको बता दें महाराष्ट्र किसानों को बारह हजार रुपए सालाना दिए जाएंगे, वहीं मध्य प्रदेश के किसानों को भी सालाना बारह हजार रुपए दिए जाएंगे, राजस्थान के किसानों को भी सालाना बारह हजार रुपए केंद्र की मोदी सरकार जारी करेगी। और ये पैसा आप लोग देख रहे हैं किस प्रकार से किसानों के खाते में पहुंच भी रहा है, क्योंकि जब मोदी जी डीबीटी के माध्यम से पैसा जारी करते हैं तो पैसा सीधा गरीब किसानों के खाते तक पहुंच जाता है। धन्यवाद।